bitcoin के प्राइस में लास्ट 2-3 दिनों से कुछ ज़्यादा ही वोलेटिलिटी देखने को मिली है, जिसके बाद bitcoin में 10% तक की गिरावट आ चुकी है और अभी bitcoin का प्राइस ट्रेड कर रहा है दोस्तों $20,000 के अराउंड। 3 महीने के कंसोलिडेशन के बाद दोस्तों एक बार फिर से bitcoin ने बेरिश मोमेंटम पकड़ लिया है। इसके साथ ही इथीरियम के प्राइस में भी हमें अपने हाई से 30% तक की गिरावट देखने को मिल चुकी है। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बिल्कुल यही बात की थी, bitcoin के प्राइस में एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल सकती है। बिल्कुल वैसा ही कुछ हमें bitcoin के चार्ट पर देखने को मिल रहा है। अब bitcoin में नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है, इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। bitcoin के चार्ट पर आप क्लियरली देख सकते हैं दोस्तों, लास्ट 7-8 डेज से bitcoin का प्राइस बहुत ही नैरो रेंज में ट्रेड कर रहा था और जब प्राइस नैरो रेंज में ट्रेड करता है उसके बाद हमें एक बड़ा मूव देखने को मिलता है, या तो अप साइड में या फिर डाउन साइड में। और ये एक्सपेक्टेड था दोस्तों कि bitcoin में हमें डाउन साइड ब्रेक देखने को मिलेगा, जिसके बारे में मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बात की थी। 17,500 का लो लगाने से पहले भी bitcoin के चार्ट पर सेम बेरिश फ्लैग पैटर्न देखने को मिला था और जैसे ही वो नीचे की साइड ब्रेक हुआ bitcoin में हमें बड़ी गिरावट देखने को मिली थी। अभी भी दोस्तों सेम पैटर्न हमें bitcoin के चार्ट पर देखने को मिल रहा है और bitcoin ने इस बार भी बेरिश फ्लैग पैटर्न को नीचे की साइड ब्रेक कर दिया है और अपने सपोर्ट लेवल 20,000 के अराउंड ट्रेड कर रहा है। bitcoin में गिरावट के साथ ही ऑल्टकॉइन में भी हमें अच्छी गिरावट देखने को मिल रही है। ऑलमोस्ट सभी ऑल्टकॉइन रेड में ट्रेड कर रहे हैं। अब बात करते हैं दोस्तों bitcoin के सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल की। सपोर्ट की बात करें तो दोस्तों 20,000 bitcoin के लिए साइकोलॉजिकल सपोर्ट लेवल है, बट ये भी ब्रेक हो चुका है और इसके ब्रेक होने के बाद bitcoin के लिए नेक्स्ट सपोर्ट बनता है $18,000 का। bitcoin के रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो 50 डे मूविंग एवरेज और 100 डे मूविंग एवरेज दोनों ही bitcoin के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, जिसको ब्रेक करना bitcoin के लिए बिल्कुल ईजी नहीं होने वाला है, क्योंकि bitcoin का चार्ट अभी के लिए बहुत नेगेटिव हो चुका है, इसलिए bitcoin में अपसाइड मोमेंटम का सिनेरियो बनना बहुत ही मुश्किल है। अब बात करते हैं दोस्तों bitcoin के शॉर्ट टर्म चार्ट की। bitcoin के चार्ट को अगर हम 4 आवर के टाइम फ्रेम पर देखते हैं तो यहाँ भी हमें एक शॉर्ट बेरिश फ्लैग पैटर्न बनता हुआ दिखता है, जिसका ब्रेकआउट हमें मिल चुका है, जिसकी वजह से हमें अग्रेसिव सेलिंग भी देखने को मिल सकती है bitcoin के प्राइस में 18,000 के लेवल तक की। bitcoin का लॉन्ग टर्म चार्ट और शॉर्ट टर्म चार्ट दोनों ही हमें शो कर रहे हैं कि bitcoin के प्राइस में हमें जल्दी गिरावट देखने को मिल सकती है, इसलिए crypto में कम से कम पोजीशन बना के रखिए दोस्तों। इसके अलावा crypto मार्केट कैप भी 1 ट्रिलियन के अंडर आ चुकी है, ये भी एक नेगेटिव इंडिकेटर है दोस्तों। crypto के फियर एंड ग्रीड इंडेक्स को देखें तो वो 28 पॉइंट्स पर चल रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों इथीरियम के चार्ट की। दी मर्ज की न्यूज आने के बाद से इथीरियम के प्राइस में 100% तक का जंप देखने को मिला था, $1000 के प्राइस से $2000 तक का। और अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इथीरियम के चार्ट पर हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है जो कंप्लीट हो चुका है। हेड एंड शोल्डर पैटर्न में जो हेड की हाइट होती है दोस्तों, वही उसका प्राइस टारगेट होता है, जो अभी देखे तो बन रहा है 1100 से 1150 डॉलर के बीच में। 1500 डॉलर इथीरियम के लिए बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था जो अभी ब्रेक हो चुका है और अभी इथीरियम 1500 डॉलर के नीचे ही ट्रेड कर रहा है। इथीरियम के टेक्निकल एनालिसिस को देखें तो जो इथीरियम का नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है वो 1350 डॉलर के अराउंड बनता है। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. जय हिंद।